हेलो एफ्रिबड़ी वेलकम टू अरहान एंटेटेंडमेंट यह सीरीज एक एंथालोजी सीरीज है तो इसका मतलब यह नहीं है आपको के हर एक एपिसोड में अलग-अलग स्टोरीज देखने हो मिलीगे ऐसा बिल्कुल भी नहीं है हर एक सीजन में आपको अलग-अलग स्ट कोडल दस एपिसोड से जिसके हर एक एपिसोड 32 मिनेट से लेके 54 मिनेट के बीच में और यह सिर्फ इंग्लीश में अवेलेबल है इंग्लीश सब्टैटल कर शो के प्लॉट बताने इस पहले मैं आप लोगों को एक चोटी सी इंफॉमेशन देना चाहूँगा कि 1916 से लेक फैमिली से उनको यह प्रॉमिस करके कैलिफोर्निया बुलाया था कि उनको इंडस्ट्री डेस जॉब मिलेगी खेर आप बात करेंगी शो के प्लॉट की जो कि स्टार्ट होता 1953 से जहां पर हमें नजर आते हैं और उसकी वाइफ लीविया उर्फ लकी इनॉर्मी और इनकी द के लाइफ में आगे बढ़ना जाते हैं लेकिन कैम्टन कैलिफोर्निया आकर इनके साथ क्या कुछ होता है यह सब कुछ जानने के लिए आपको यह सीरी से देखनी बढ़ेगी बात करेंगे शो के कॉंसेप की तो यहां पर हॉरर प्लस रेसिजम इन दोनों को मिक्स करके एक कसब की स्टूरी आपके सामने पेश किये और यह मुझे नहीं पता कि कहानी फिक्शनल है यह वाक्या में यह साही की साही चीज़े रियल में हो चुके लेकिन जब आप लोगे शो को देखते हो तो 100% आज की जो प्रेजन सिच्वेशन है यानि पिछले साल ब्लैक लैप्स म यानिक वो गोरे लोग है जो लोग आज भी काले लोगों से बहुत ही जादा चिरते उनको बिलकुल भी वो लोग पसंद नहीं करते तो यह सारी की सारी चीज़े किस तरह से शुरुआत हुई थी और 1950s के एरा में उस वक्त जो वाइट पीपल से वो लोग काले लोगों से क इस तरह से बीएव करते थे वो सब कुछ यहाँ पर आपको बहुत ही डीटेल में बहुत भी अच्छी तरह से देखने को मिलेगा खर उसके शुरुआ में अगर क्यरेक्टर की बात करें तो यहाँ पर आपको मल्टीपल क्यरेक्टर्स देखने हो मिलते यानिकि सिप एम और की तरह से इस फैमिली से इमोशनली करेक्ट हो जाता है उसके लगा दूसरे केरेक्टर से उनके भी आपको अलग अलग प्लॉट्स देखने मिलेंगे जो कि आपको कंटिनूसली एंगेज रखते इस पर्टिकलर शो से उसके शो के सिनेमडेग्राफिक की बात करें तो भाई की हाईलाइट है जिस तरह से हर एक सीन को शूट किया जो लाइटिंग का यूज किया जो वी एफेक्स दाले है और जो जमस्केर सीन बताए है यार सिनेमडेग्राफिक की तो जितनी ताली तरे वह कम है लेकिन इस पर चार चान लगाता है इस शो का बीजियम वाव सबड़ बीजियम हर एक एपिसोड में आपको एक अलग तरह का बीजियम सुनने को मिलेगा जो आपको उस एरा में वापस लेकर चिलाया था उसके पूरे शो में आपको अलग-अलग सुनने को मिलेंगे जिसके जो लेरिक्स है वो काफी पावरफुल है और वो सॉंग इतना इफेक बच्ची की दैद बताया है वो सीन को इतना अच्छी तरह से शूट किया है कि वहाँ पर आप लोग वह जो लोग जो बच्चे को मारते ना तो उनके अंदर ना आप इवेल देख पाऊंगा मतलब उनके एक्स्प्रेशन के तुरू या मतलब या राज आई डोंट है एनी इस शो की चीजों को किस तरह से डिस्क्राइब करूँ उसके लावा एक एपिसोड आपको यहां पर मोनोक्रॉम में भी देखने हो मिलेगा यानिके ब्लैक वाइड में लेकिन वह एपिसोड इतना इंस्ट्रेस्टिंग है वहाँ पर चीजों के इतनी अच्छी तरह से एक् पर चीजों को धीरे-धीरे-धीरे-धीरे बिल्डब किया लेकिन जैसे ही फिप्ट एपिसोड आता है वहां से चीजें रिवेल होना स्टार्ट होती है और वहां से आपका इंट्रेस्ट भी आटोमेटिक और भी ज्यादे दुगना हो जाता है एक्टर्स के परफॉमेंस की तो यहां पर हर एक एकटर ने अपने इससे के रोल को बहुत अची तरह से के जैसे के फॉर इजबल डेबोरा जिसने यहां पर लकी अनोर्मी का रोल प्ले किया उनका किर्दार कुछ इस थरा का था कि वो रियाक्ट करने से पहले एक्ट करती थी और कहना पड़ेगा कि पूरे शो में डेबोरा ने मेरा दिल जीत लिया बाई ता वेशी परफॉंस यार मदा आ गया और अलगले क्लियर थे उनके पर्टिकलर रोल में और उन्होंने बहुत अच्छी तरह से बहुत ही उन्दा निवाया और यहां पर एलिसन थॉमस जिसने आपर हैंडरी का किर्दार निवाया कहना पड़ेगा उनके पास भी बहुत ही चैलेंजिंग रोल था और वह एक ऐसे फादर ऐसे हस्बेंट का रोल प्ले करें जिनको अपनी फैमिली को प्र प्रामा हुआ है जो चीज हुई है तो उसको भूलाना भी चाहते हैं कि सेर्वल चीज उन्हें वह पड़िकलों केरेक्टर फेस कर रहा है लेकिन फिर भी वह किस तरह से हस रहा है किस तरह से बोल रहा है वह सारे चीज़े स्क्रीम पर उतारना भाई ऐलीसन थॉमस से सिखे आने कि इस बंदे से सिखे उसके लब हर एक एक्टर ने अपने हिस्ते के रोल का बहुत ही बहुत ही रियलिस्टिक वे में निभाया और वह दो बच्चे जो चाइल एक्टर से उन लोगों ने भी बहुत अच्छी काम किया और शो की एडिटिंग भी अच्छी तरह से की अच्छन मुझे बहुत अच्छा रहा लेकिन एक चीज़ कहनी पड़ेगी कि जब यह पूरा शो आप लोग देखते हो तो आपके माइन में एक चीज़ आती है कि कहीं ना कि यह जो ब्लैक पीपल से उनके नजरिये से इस शो को बदाया है शायद क्योंकि सारे के सारे गलत तो पूरे लोग गलत वैसा हो नहीं सकता तो यहां पर मुझे वही चीज़ नेगेटिव लगी कि शायद पूरे वाइट पीपल को यहां पर बुरा बता दिया तो यह मेरा अपना अपना ओपिनान है प्रेंटल गाइडेंस के लिए तन नहीं कह सकता कि यह आप अपनी अपनी वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो और वीडियो पूरा जरूर देखा करो सौरी यार डीटेल में समझाने के चक्के में यह साही की सारी चीज़े हो रही तो यह मुझे माफ करना मैं खुद नहीं चाहता इतने बड़े वीडियो बनाना तो मिलते नेक्स वीडि दिलिन बाइ